नमस्कार, मैं अनु आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel Mandeep Godara sir पे। आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे रीजनिंग। रीजनिंग में हम करेंगे clock टॉपिक, जो कि हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। प्रीवियस वीडियो में हमने clock के जो है कुछ एक टाइप कवर कर लिए थे। आज हम जो नेक्स्ट टाइप है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो देखिए स्क्रीन पे हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या है? मिनट और घंटे की सुई द्वारा चार बज के बारह मिनट पे कितने अंश का कोण बनाएगी? हमें अब क्या निकालना है, यहाँ पे कोण निकालना है। ये कोई भी घड़ी है, ठीक है, इसमें ये बोल रहा है कि चार बजे, ये चार बज गया, यहाँ पे बारह मिनट पे, ये लगभग पंद्रह मिनट होते हैं, क्योंकि एक मिनट में आ, ये क्या होता है, फाइव फाइव का गैप होता है यहाँ पे, फाइव फाइव, ठीक है। तो ये पूछ रहा है एंगल कितने का बनाएगी। एंगल भी यहाँ पे अगर देखें तो हर एक घंटे में कितना होता है, थर्टी डिग्री का एंगल होता है, लेकिन हम एग्जैक्टली नहीं पता कर पाएंगे कि बारह मिनट पे कितनी डिग्री का एंगल कर बन रहा है। तो हम उसके लिए क्या करते हैं, एक फॉर्मूला यूज करते हैं। फॉर्मूला क्या होता है, thirty H minus eleven by two multiply M, ठीक है। तो यहाँ पे थर्टी एच क्या होता है हमारा, जो भी हमें घंटा दिया होता है, आवर दिया होता है, और एम क्या होता है, जो हमें मिनट दी होती है हमारे क्वेश्चन में। तो फॉर्मूला में एज इट इज पुट कर देंगे, ज्यादा मुश्किल नहीं है, बार बार हम रिवाइज करेंगे तो हमें ओरली हमारा फॉर्मूला लर्न हो जाएगा। तो देखिए क्या करना है, तीस गुणा में चार माइनस ग्यारह बटे दो गुणा में बारह, ठीक है। तो तीस चौके एक सौ बीस माइनस, ये इससे कैंसिल हो जाएगा, क्या हो गया छः और ग्यारह छक्के छियासठ। अगर एक सौ बीस में से छियासठ माइनस करेंगे तो कितना आएगा, फिफ्टी फोर डिग्री। तो हमारा एंगल भी कितने का बन रहा है, फिफ्टी फोर डिग्री का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक सेकेंड, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, मिनट और घंटे की सुई के बीच, मिनट और घंटे की सुई के बीच नौ बज के तिरपन मिनट पे बना कोण क्या होगा। ठीक है, ये हमारी घड़ी है, इसमें ये क्या बोल रहा है, ये नौ बज गए, यहाँ पे, यहाँ पे तीन होता है, यहाँ पे बारह होता है, यहाँ पे छः और यहाँ पे नौ। ठीक है, कह रहा है कि नौ बज के तिरपन मिनट पे, यानी लगभग ग्यारह के आसपास तिरपन मिनट पे क्या कोण होगा। ठीक है, तो ये वाला एंगल हमसे पूछा है। इसके लिए अभी हमने देखा था क्या फॉर्मूला यूज हो रहा था, फॉर्मूला यूज हो रहा था thirty H minus eleven by two multiply M.
तो थर्टी एच कितना दिया हुआ है, कितने बजे का पूछा हुआ है, जो टाइम हमें पूछा हो वही हमारा क्या होता है, आवर होता है, घंटा होता है। तो thirty multiply nine minus eleven by two multiply minute कितनी दी है, फ्री फिफ्टी थ्री, ठीक है। तो तीस गुणा में नौ करेंगे तो कितना आ जाएगा, दो सौ सत्तर आ जाएगा। अब यहाँ पे टू से फिफ्टी थ्री तो कैंसिल नहीं हो रहा, इसलिए पहले क्या करना पड़ेगा, ग्यारह से गुणा करनी पड़ेगी। अब आपको लग रहा होगा इतनी बड़ी मल्टीप्लिकेशन कैसे करें। अगर किसी भी नंबर को हमें ग्यारह से गुणा करना हो तो उसके लिए ट्रिक क्या है, सेम नंबर लिख दो, उससे एक स्थान छोड़ के फिर से सेम नंबर लिख दो और उनको क्या कर दो, प्लस कर दो, ठीक है। तो ये क्या आ जाएगा, थ्री पाँच और तीन आठ और पाँच, ठीक है। इसको फिर दो से हमने क्या करना है, भाग कर देना है। अगर दो से भाग करेंगे तो क्या आ जाएगा, दो दूनी चार, दो निमे अठारह, दो एकम दो पॉइंट पाँच, दो सौ इक्यानवे पॉइंट पाँच आ गया। अब यहाँ पे हमने क्या देखना है कि जो क्वेश्चन है वो हम सोचेंगे कि माइनस में आ रहा है अगर हमारा आंसर, लेकिन यहाँ पे माइनस प्लस का कोई चक्कर नहीं है। जो हमारा आंसर आ रहा है, जो बड़े नंबर में से छोटा नंबर घट के आंसर आ रहा है, वही हमारा क्या होगा, एंगल होगा। दो सौ इक्यानवे में से दो सौ सत्तर घटाएंगे तो कितना आ जाएगा, इक्कीस पॉइंट पाँच डिग्री का क्या बन जाएगा, हमारा एंगल बन जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एक सेकेंड। अगला क्वेश्चन है, मिनट और घंटे की सुई के बीच बारह बज के छियालीस मिनट पे बजे पे बना कोण क्या होगा, बारह छियालीस बजे पे बना कोण क्या होगा, ठीक है। तो ये इसके लिए फॉर्मूला हमने किया ही था, thirty H minus eleven by two multiply M. तो थर्टी एच यानी घंटा हमारा कितना दिया हुआ है, बारह, तीस गुणा में बारह माइनस ग्यारह बटे दो गुणा में मिनट कितनी दी हुई है, फोर्टी सिक्स। तो ये क्या आ गया हमारा, बारह तीय छत्तीस, तीन सौ साठ माइनस दो से कट हो जाएगा, दो दूनी चार, दो तीय छः, ग्यारह से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या करेंगे, सेम नंबर लिखा, फिर से सेम नंबर लिखा और ऐड कर दिया, कितना आ गया, दो सौ तिरपन। तीन सौ साठ में से दो सौ तिरपन माइनस करेंगे कितना आएगा, दस में से तीन गया सात, पांच में से पांच गया जीरो, तीन में से दो गया एक, एंगल हमारा कितना बन रहा है, एक सौ सात डिग्री का। होप सो आपको क्वेश्चन समझ आ रहे होंगे। चलिए देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिनट और घंटे की सुई के बीच ग्यारह बज के दस मिनट पे कोण क्या होगा? ग्यारह बज के दस मिनट पे क्या कोण बनाएगी? सेम फॉर्मूला यूज होगा, thirty H minus eleven by two multiply M. Thirty H कितना दिया हुआ है? तीस गुणा में ग्यारह माइनस ग्यारह बटे दो गुणा में मिनट कितनी दी हुई है? दस। ठीक है, तो ग्यारह तीय तैतीस, तीन सौ तीस माइनस ग्यारह बज, इसको हम कैंसिल कर लेंगे, एक सेकेंड, दो से कैंसिल हो जाएगा, ग्यारह बज के दो मिनट, तो यहाँ पे क्या आ गया? फाइव, ग्यारह पाँच पिचपन, तीन सौ तीस में से हमने पिचपन माइनस किया तो कितना आया हमारा? दस में से पाँच गया पाँच, बारह में से पाँच गया सात और दो, दो सौ पचहत्तर डिग्री। लेकिन दो सौ पचहत्तर डिग्री तो हमारा है ही नहीं ऑप्शन में, तो अब हम क्या करें? It means सवाल गलत हो गया। नहीं, क्वेश्चन हमारा गलत नहीं हुआ है। अगर जो एंगल हमारा आंसर में आया है वो क्या है? 180 डिग्री से बड़ा है। अगर जो क्वेश्चन में हमारा आंसर आया है वो क्या है? अगर ये वाला एंगल 180 डिग्री से बड़ा है तो हम उस एंगल को, तो हम उस एंगल को 360 में से माइनस कर देंगे, क्योंकि टोटल जो घड़ी, जो clock है वो एंगल बनाती है वो कितना बनाती है? 360 डिग्री का बनाती है। तो इसलिए हम इसको क्या कर देंगे? 360 में से माइनस कर देंगे। 360 में से अगर हमने 275 को मन माइनस किया तो कितना आएगा? 10 में से 5 गया 5 और सोलह में यहाँ पे कितना बच गया? 5, 15 में से 7 गया 8, यानी कितने डिग्री का एंगल बन रहा है हमारा? 85 डिग्री का एंगल बन रहा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये भी क्या है, लगभग उसी टाइप का क्वेश्चन है। मिनट और घंटे की सुई के बीच तीन बज के छप्पन मिनट पे बना कोण क्या होगा? तो फॉर्मूला हमने देख ही लिया था, thirty H minus eleven by two multiply M. घंटा कितना दिया हुआ है? तीन, तो तीस गुणा में तीन माइनस ग्यारह बटे दो मिनट कितनी दी हुई है? फिफ्टी सिक्स। तो दो से ये क्या हो जाएगी? कैंसिल हो जाएगी। दो दूनी चार, दो आठे सोलह। अगर ग्यारह की किसी भी नंबर के साथ मल्टीप्लाई करनी है तो क्या करना होता है? ट्वेंटी एट ट्वेंटी एट, आठ आठ और दो दस, दो और एक तीन, तो कितना आ गया? तीन सौ साठ। ये कि, क्या करना है? तीस तिया तीन तिये नब्बे माइनस तीन सौ आठ। अगर तीन सौ आठ में से अगर हम नब्बे को माइनस करते हैं तो कितना आ जाएगा? दस में से आठ का आठ आ गया, दस में से नौ गया एक और दो, दो सौ अठारह। क्या आ गया? दो सौ अठारह। दो सौ अठारह भी क्या है हमारा? वन एटी डिग्री से लार्जर है। दो सौ अठारह, सॉरी, दो सौ अठारह भी क्या है हमारा? वन एटी डिग्री से लार्जर है। तो अब हम क्या करेंगे? दो सौ अठारह को 360 में से माइनस कर देंगे। 360 में माइनस करेंगे तो क्या आएगा? दस में से आठ गया दो, पाँच में से एक गया चार और तीन में से दो गया एक, यानी कितना आंसर आ जाएगा हमारा? एक सौ बयालीस डिग्री। ठीक है, होप सो आपको समझ आ गया होगा। जहां पे भी एंगल हमारा 180 डिग्री से बड़ा हो उसको हमने क्या कर देना है? 360 में से माइनस कर देना है। अगर 180 डिग्री से छोटा है तो एज it is हमारा क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, मिनट और घंटे की सुई के बीच बारह बज के बीस मिनट पे बना कोण क्या होगा? ठीक है, तो सेम फॉर्मूले के क्वेश्चन है, thirty H minus eleven by two multiply M. ठीक है, थर्टी मल्टीप्लाई बा ट्वेल्व माइनस ग्यारह बटे दो गुणा में मिनट कितनी दी हुई है? बीस। ये कैंसिल हो जाएगा, दस बारह तीय छत्तीस, तीन सौ साठ माइनस एक सौ दस कितना आ गया हमारा? जीरो पाँच दो। ये भी क्या है हमारा? एक सौ अस्सी से लार्जर, एक सौ अस्सी से ज़्यादा है, तो हम क्या करेंगे? माइनस करेंगे तीन सौ साठ में से। तीन सौ साठ में से अगर टू फिफ्टी को माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा? जीरो एक एक, एक सौ दस डिग्री का हमारा क्या बन जाएगा? एंगल बन जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन है हमारा, जो कि हमारा सेकंड टाइप है। पहले में हमने क्या देखा था, एक ही हमें कोई स्टेटमेंट दी होती थी, उसमें दोनों जो सुइयां हैं उनके बीच में कितना एंगल बन रहा था वो हमसे पूछा गया था। अब क्या पूछ रहा है, घड़ी में छः व सात के बीच कितने बजे घंटे और मिनट की सुई एक दूसरे के ऊपर या संपाती होगी। कि छः और सात जब बजे हैं, बजते हैं तब को घंटे और सुई, घंटे और यानी ये, यानी ये हमारी घड़ी है, ठीक है, इसमें हमने छः बजा दिए, ठीक है, लेकिन ये कह रहा है छः और सात बजे के बीच, छः और ये क्या था हमारा सात, इसमें कितने बजे के बीच दोनों जो सुइयां हैं, यानी ये घंटे वाली सुई और ये मिनट वाली सुई एक दूसरे के क्या होती है, संपाती होती है। आप कहोगे कि ये तो जी जीरो डिग्री का ही एंगल बनेगा क्योंकि एक दूसरे के ऊपर आ गई, लेकिन थोड़ा सा क्या होता है फ्लक्चुएट करती है वो, उनके बीच में कुछ ना कुछ माइनर सा एंगल मिलता है। वही हमसे पूछ रहा है कि वो कितने डिग्री का, कितने बजे, मतलब क्या टाइम होगा उस टाइम पे जब वो क्या है एक दूसरे के संपाती होगी, ठीक है। तो इसके लिए फॉर्मूला क्या है हमारा, आवर्स जो हमारा फर्स्ट होता है वही हमारा क्या लेते हैं हम, हमेशा घंटा लेते हैं, ठीक है। आवर्स एज it is लिख देना है, H multiply five plus minus जो भी हमने एंगल दिया हो, सपोज इसमें हमें कोई एंगल दिया ही नहीं है, अगर पूछ लेता यहाँ पे नब्बे डिग्री के कोण पे कब एक दूसरे के संपाती होंगी, तो वो अगर हमसे पूछता तो उसमें क्या है हमें यहाँ पे एंगल रखना होता है, लेकिन यहाँ पे तो कोई एंगल दिया ही नहीं है। फिर भी एज एज अ नॉलेज के लिए हम क्या लिख रहे हैं, फॉर्मूले को कंप्लीट लिख रहे हैं। Angle by six multiply twelve by eleven, तो सेम वैल्यू पुट कर देंगे। आवर्स तो हमारा क्या होगा, छः ही होगा, तभी तो सब में छः छः दे रखा है। एच क्या हो जाएगा हमारा, जो घंटा दिया है, जो फर्स्ट जो टाइम होगा, जो फर्स्ट मतलब छः सात दे रखा है तो उसमें छः आ जाएगा, पाँच चार दे रखा है तो उसमें क्या आ जाएगा, पाँच आ जाएगा। तो वो हमने रख दिया छः multiply five plus minus angle zero बटा सिक्स करेंगे तो ये तो जीरो ही होगा, मल्टीप्लाई ट्वेल्व बाय इलेवन।
छः पंजे तीस, ये तो ज़ीरो ही होगा प्लस में, गुणा में बारह बटे ग्यारह। बारह तीय छत्तीस, कितना आ गया? तीन सौ साठ बटे ग्यारह। अगर हम तीन सौ साठ को ग्यारह से मल्टीप्लाई करते हैं, डिवाइड करते हैं, सॉरी, तीन सौ साठ को ग्यारह से डिवाइड करते हैं तो क्या आता है? ग्यारह तीय तैतीस, तीन बच गया, ग्यारह दूनी बाईस, आठ बच गया। तो अब हमने क्या करना है, जो हमारा ये भाज, जो हमारा ये होता है, ये हमने क्या लिखना है, आगे बत्तीस। जो हमारा शेषफल होता है ऊपर, और जिससे हम भाग कर रहे हैं वो क्या आएगा, नीचे। तो आंसर क्या हो जाएगा, छह बज के बत्तीस मिनट और बत्तीस मिनट आठ सही ग्यारह पे क्या होगा हमारा, दोनों सुई एक दूसरे के संपाती होंगी। अगला क्वेश्चन है, यहाँ पे एंगल देखिए ज़ीरो डिग्री बता ही रखा है इसने। यहाँ पे क्या बता रखा है, एंगल क्या बता रखा है, ज़ीरो डिग्री बता रखा है। दस घड़ी में दस व ग्यारह के बीच में घंटे हैं, तो इसके लिए हमने एंगल वाला छोड़ ही देना पार्ट। तो पूछा है कितने बजे, दस बजे, ठीक है। फॉर्मूला क्या था हमारा, एच मल्टीप्लाई फाइव गुना में ग्यारह बटे बारह बटे ग्यारह, सॉरी बारह बटे ग्यारह, ठीक है। तो यहाँ पे एच कितना दिया है, दस गुणा में पाँच मल्टीप्लाई ग्यारह, बारह बटे ग्यारह, दस पाँच दस पंजे पचास गुणा में बारह बटे ग्यारह, बारह पंजे साठ, छः सौ डिवाइड बाय ग्यारह, ग्यारह से मल्टीप्लाई करेंगे ग्यारह पंजे पिचपन, फिर ग्यारह पंजे पिचपन बच गया पाँच बटे ग्यारह, तो कितना आ जाएगा, सॉरी यहाँ पे चाल चालीस आएगा, सॉरी। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, क्योंकि 600 को अगर हम 600 को अगर हम 11 से डिवाइड करते हैं, ग्यारह पंजे पिचपन बच गया पाँच, जीरो, ग्यारह चौके चौवालीस बच गया छः, तो चौवन सही चौवन सही छः बटे ग्यारह। हमारा क्या टाइम आ जाएगा, दस बज के चौवन सही छः बज के ग्यारह मिनट पे क्या होगा, घड़ी घड़ी की सुइयां एक दूसरे के संपाती होंगी। ये तो था जहां पे एंगल हमने जीरो दे रखा था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसमें क्या है, एंगल हमें बता रखा है। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं।
दो और तीन के बीच किस समय और घंटे मिनट की सुई 90 डिग्री का कोण बनाएगी? अब हमें यहाँ पे कोण दिया हुआ है, कोई टेंशन लेने की बात नहीं है, फॉर्मूला हमने पहले से रिवाइज कर रखा है। तो क्या होगा, H multiply five plus minus angle 90 degree जो भी है हमारा divide by six multiply twelve by eleven. तो एच कितना दिया हुआ था हमारा, दो, दो पंजे दस, प्लस माइनस ये करेंगे कितना आ जाएगा पंद्रह गुणा में बारह बटे ग्यारह, तो ये कितना हो गया पच्चीस गुणा में बारह बटे ग्यारह, बारह पंजे साठ, बारह दूनी चौबीस और छः तीस बटे ग्यारह। अगर इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, तीन सौ को ग्यारह से डिवाइड करेंगे तो क्या आ गया, ग्यारह दूनी बाईस, कितना बच गया आठ, ग्यारह सते सत्तर, यानी ये वाला क्या आ जाएगा हमारा आंसर, दो बज के सत्ताईस मिनट, सत्ताईस सही तीन बज के ग्यारह मिनट पे क्या हो जाएगी हमारी घड़ियां एक दूसरे के संपाती हो जाएंगी। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अब अगला क्वेश्चन में क्या है, ये दो टाइम दे रहे हैं कि वो दो बार होंगी, दो बार क्या होंगी, एक दूसरे के संपाती होंगी। ठीक है, लेकिन यहाँ जहाँ पे एक ही ऑप्शन है वहां पे तो क्या है, प्लस वाला साइन ले लेता है, ले लेना है, जहाँ पे मैं प्लस माइनस फॉर्मूला में कर रही हूँ। लेकिन अगर दो टाइम हमारे ऑप्शन में दिए हों तो एक बार प्लस करके कर लेना है, एक बार माइनस करके कर लेना है। चलो देखते हैं हमारे फॉर्मूला के अकॉर्डिंग ये क्या कह रहा है। घड़ी में छः और सात के बीच किस समय घंटे और मिनट की सुइयां नब्बे डिग्री का कोण बनाएगी? तो इसके लिए फॉर्मूला हमने आवर्स लिख ये था, आवर्स एच इंटू में five plus minus angle by six multiply twelve by eleven. तो रख देंगे हम एज it is जो हमारी वैल्यू है, तो ये घंटा छः और यहाँ पे क्या आ जाएगा छः, छः गुणा में पाँच प्लस माइनस एंगल कितना दिया हुआ है नब्बे डिग्री का, ट्वेल्व बाय इलेवन। तो यहाँ पे क्या आ गया छः पंजे तीस, इसको काटेंगे तो ये कितना आ गया पंद्रह, अगर प्लस करेंगे इसमें तो कितना आ गया पैंतालीस, कितना आ जाएगा पैंतालीस गुणा में बारह बटे ग्यारह। लेकिन अगर माइनस करेंगे यहाँ पे तो क्या आ जाएगा? छः पंजे तीस में से पंद्रह गए, तीस में से पंद्रह गए तो यहाँ पे क्या आ जाएगा? पंद्रह। तो ये क्या हो जाएगा? पंद्रह गुणा में बारह बटे ग्यारह। यहाँ से हमारे दोनों टाइम आ जाएँगे, ठीक है? तो यहाँ पे क्या आ जाएगा? बारह पंजे साठ, बारह चौके बारह कम बारह बारह चौ अड़तालीस अड़तालीस और छः कितना हो गया? चौवन बटे ग्यारह। और ये वाला टाइम कितना आ जाएगा हमारा? बारह पंजे साठ से लगे छः, बारह एकम बारह और छः, अठारह डिवाइड बाय ग्यारह। अब दोनों एंगल हम निकाल लेते हैं। ग्यारह से इसको अगर हम डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा? ग्यारह चौके चौवालीस बच गया कितना? आठ ग्यारह चौके चौवालीस बच गया दस, यानी सौ बच गया ग्यारह में निन्यानवे और बचा एक बटा ग्यारह। और यहाँ से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा? ग्यारह एकम ग्यारह बच गया कितना? बच गया हमारा सात, ग्यारह छिके छियासठ, चार सही ग्यारह, यानी हमारा आंसर क्या हो जाएगा? छः बज के उनचास मिनट, उनचास सही एक बटा ग्यारह मिनट पे और छः बज के सोलह सही चार बटे चार बटे ग्यारह मिनट पे हमारी क्या होगी? दो बार घड़ियां जो है एक दूसरे के कोऑर्डिनियल होंगी या संपाती होंगी। आज के लिए इतना ही। होप सो आपको समझ आया होगा। थोड़ी सी कैलकुलेशन बड़ी लग रही है, लेकिन जैसे जैसे आप क्वेश्चन की प्रैक्टिस करोगे तो आपके क्या है, क्वेश्चन अपने आप सॉल्व होने लग जाएंगे। ज़्यादा मुश्किल नहीं है, थोड़ी कैलकुलेशन बड़ी है। शॉर्ट ट्रिक्स भी है लेकिन वो हर जगह अप्लाई नहीं होती है, इसलिए मैंने जो फॉर्मूला है उसी से, जो ऑथेंटिक फॉर्मूला है उसी से आपको सॉल्यूशन करवाया है। Thank you so much, have a nice day.